हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि IFSCA Grade A का नोटिफिकेशन आउट हो गया है एंड इस वीडियो में मैं आपके साथ syllabus को डिकोड करके ये बताने वाला हूँ कि किस तरीके से हमने प्लान किया है इस syllabus को 200 क्लास मतलब 200 आवर्स ऑफ live class से कवर करेंगे। सो, शुरू करते हैं हमारा छोटा सा वीडियो एंड डिकोड करते हैं इसके syllabus को और किस तरीके का क्या प्लान हमने बनाया है, सारा चीज़ देखेंगे। So very good afternoon and welcome to ixamBee. So first thing first, important date, क्योंकि इंपॉर्टेंट डेट सच में इंपॉर्टेंट होते हैं। आपको, आपने जो भी मन बनाया है, I hope आपने मन बना लिया है कि आपको ये फॉर्म भरना है क्योंकि आप एक ग्रेजुएट हो and that is the eligibility, any graduate can apply. तो एनी ग्रेजुएट में इस लेवल का अपॉर्चुनिटी ना आपको आरबीआई में मिलता है ना आपको सेबी में मिलता है। मतलब मैं इस एलिजिबिलिटी को लेके बोल रहा हूँ, राइट। बाकी अपॉर्चुनिटी तो आरबीआई सेबी में भी है, और उन दोनों का नोटिफिकेशन भी अपकमिंग है। सो, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट डेट है 21/4 तक ही अब आप अप्लाई कर सकते हो, तो आपके पास ज़्यादा दिन नहीं है, 18-19 दिन है। आपको बिना इंतज़ार किए नेक्स्ट 10 डेज में, अगर अभी तक आप नहीं भरे हो, नेक्स्ट 10 डेज में आपको फॉर्म को भर लेना है। तो शायद जब मैंने 10 बताया आपको एक चीज़ और ध्यान में आया है, वो है नंबर ऑफ वैकेंसीज। देखो, नंबर ऑफ वैकेंसीज कम है कि ज़्यादा है, ये हमेशा एक डिबेटेबल टॉपिक है। आपको ये समझना है कि 2019 में, ठीक है, 2019 में इसका वैकेंसी आया है, I mean 2019 में ये ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्टेंस में आया है, तो उस बेसिस पे अगर आप देखोगे 10 वैकेंसी ठीक है, मतलब yes vacancies are less, I agree to it, लेकिन आपको ये भी देखना होगा ना कि ऑर्गेनाइजेशन कितना पुराना है। ऑर्गेनाइजेशन is evolving, departments बन रहे हैं, अभी भी वो और भी नए काम को एक्वायर करते जा रही है। It's a unified regulator, right. तो IFSCA के अंदर में जितने सारे लोग काम करते हैं वो सारा का यूनिफिकेशन करके IFSCA एक अथॉरिटी है, एक रेगुलेटर है। तो उसमें डिपार्टमेंट्स बन रहे हैं, नए बिजनेसेस आ रहे हैं, नए रेगुलेटरी अपॉर्चुनिटी, नए रेगुलेटरी विंडो खुल रहे हैं and more people they will hire in the future. लेकिन जब 10 वैकेंसी है तो 10 को कोई तो कोई तो भरेगा, कोई ना कोई 10 लोग तो ज़रूर जाएँगे, राइट। सो ट्राई करने में क्या हर्ज है। शुरू करते हैं, बढ़ते हैं आगे वीडियो में। Exam pattern phase 1 paper 1 को समझते हैं। देखो दो फेज में एग्जाम होगा, ये तो अब तक आपको पता है। दोनों ही फेज में दो दो करके पेपर है, पेपर 1 एंड पेपर 2। तो यहाँ पे मैं स्पेसिफिक टू पेपर 1 की बात करता हूँ। देखो पेपर 1 में क्यू आर ई है, क्वांट रीजनिंग इंग्लिश है, और क्या है, जनरल अवेयरनेस है with specific to financial sector, right. तो इसके लिए we have a plan in next 40 days, you know we are going to cover it in one, 153 class. तो देखो ये बेसिक टू मॉडरेट लेवल का क्लास है। अब यहाँ पे आपको लग सकता है कि नंबर ऑफ क्लासेस सर ज़्यादा है, या किसी को लग सकता है सर नंबर ऑफ क्लासेस कम है। अगेन ये भी टॉपिक डिबेटेबल बन जाता है।
हमने इन क्लासेस को इस बेसिस पे ऐड किया कि अगर आप अब से शुरू कर रहे हो तो आपके लिए डुएबल है। और ये जो क्लास है ये स्कैटर्ड नहीं है, मतलब ये सुबह साढ़े नौ बजे शुरू होंगे, मतलब just like an offline class, ठीक है, just like an offline class ये साढ़े नौ बजे आपके शुरू होंगे, साढ़े बारह एक बजे तक खत्म हो जाएंगे। मतलब एवरी डे आपका routine would remain the same except Tuesday. Tuesday जो क्लास है वो आपका डेढ़ बजे खत्म होगा, क्योंकि ट्यूसडे एक general awareness weekly current affair का क्लास होगा जो मैं खुद लूंगा, राइट। सो ट्यूसडे को छोड़ दोगे तो हर दिन आपका साढ़े नौ बजे क्लास शुरू होगा, साढ़े बारह एक बजे तक वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। और ट्यूसडे को वो साढ़े बारह से मतलब वो एक बजे या डेढ़ बजे के आसपास तक जा सकता है, ठीक है, वन टू वन थर्टी तक जा सकता है। सो इस तरीके से आप देखो ये क्लास सुबह हो जा रही है, सो आपके पास सुबह एक अपॉर्चुनिटी है सात बजे से नौ बजे तक, है ना। फिर उसके बाद पूरा दिन भर पड़ा हुआ है आपके पास इसको प्रिपेयर करने का, करेक्ट। जो भी आपने क्लास में सीखा है वो आप दिन भर में रिवीजन करके पढ़ सकते हो, अगले दिन आके आप डाउट पूछ सकते हो। तो ये है पेपर वन की बात। अब है पेपर टू की बात, लेकिन उससे पहले मैं बताऊं कि 2023 में जब फर्स्ट टाइम IFSCA ने रिक्रूटमेंट किया था तो हमारा रिजल्ट कुछ इस प्रकार है। जो ए I R one है, all India rank one, all India rank two हमारे ही इंस्टीट्यूट से है, ixamBee से। आप इनके इमेजेस देख सकते हो, इनका सक्सेस स्टोरी भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वो भी देख सकते हो if you want to see it. I hope अब तक आपने देख लिया है। सो बढ़ते हैं आगे, paper one, sorry phase one paper two की बात करते हैं। फेज वन पेपर टू, तो देखो फेज वन पेपर टू में क्या है। फेज वन पेपर टू में syllabus जो है it is you know like SEBI syllabus, ठीक है। तो syllabus में आपका Accounts है, कॉमर्स है, मैनेजमेंट है, बड़ा सारा चीज़ है। तो यहाँ पे आपको ना एक डाउट आ सकता है कि ये कैसे कवर करूँगा, मैंने तो कॉमर्स कभी पढ़ा ही नहीं, मैंने तो अकाउंटेंसी कभी पढ़ा ही नहीं। तो चलो उस चीज़ के बारे में मैं आपको study plan में लेके जाके दिखाता हूँ कि study plan को हमने कैसे बनाया है, राइट। आ, चलो आगे बढ़ेंगे। ओके, आ, एक मिनट दे दो मुझे। हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो जो आ, ये, ये है study plan. Study plan में सारा चीज़ यहाँ पे मैंने दे रखा है, राइट। ये है क्यू आर ई जी ए जो मैं forty class, forty days one fifty three classes की बात कर रहा था, वो देखो सेकेंड अप्रैल से ऑलरेडी ये शुरू हो गया, मतलब कल से शुरू हो गया। आपने जिन लोगों ने कोर्स ले लिया है आपको ऑलरेडी ये सारा चीज़ मिल रहा है। बाकी ये क्लास कब कब क्या होगी ये सारा डिटेल यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। अब ये फेज़ टू की बात आते हैं। आपको एक डाउट होगा ना कि मैंने तो अकाउंटेंसी कॉस्टिंग पढ़ा ही नहीं, तो ये मैं कैसे करूँ? देखो इसके लिए जो सीए प्रतीक सर है ना, एक ब्रिज क्लास ले रहे हैं। आप देखो राइट हैंड साइड पे bridge class intro to accounting, intro to costing, right. ये फाइव टू सेवन पी एम दो दो घंटे का क्लास होगा एंड इस दो घंटे में कंसिडर है ना you being nobody who has read accountancy and costing any time in your career till now, लेकिन आपको सीए प्रतीक सर अब एक बेसिक लेवल से सिखा देंगे, राइट, कि आपको इसमें किस तरीके से एंड क्या करना है। सो, आपका ये जो वरी है, मैंने ये नहीं पढ़ा, मैंने वो नहीं पढ़ा, ये वरी खत्म हो जाएगा। सो, बाकी सारा क्लास आप देख सकते हो, जैसे ई एस डी के क्लास है, ये economy and global, Indian and global economy, इसका इलेवेंथ अप्रैल को क्लास होगा जो मैं लूँगा, ठीक है। फिर कॉस्टिंग का, अकाउंटेंसी का सारा आप देख सकते हो। जैसे ये सैटरडे ट्वेंटी अप्रैल को एक फाइनेंस का क्लास है, regulatory body in financial sector, वैसे इस सारा चीज़ का है, है ना। इकोनॉमिक एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कब है आपका, ट्वेंटी फाइव अप्रैल को है। सिक्सटीन अप्रैल को भी economic, Indian economy and global economy का है, सुशील सर लेंगे, है ना, ये वाला क्लास। तो आप देख सकते हो सारा डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है। मैनेजमेंट का भी क्लास है यहाँ पे, राइट। देखो मैनेजमेंट थोड़ा मई मंथ में जाएगा क्योंकि मैनेजमेंट इज़ कंपैरेटिवली ईजी, आपको याद करना होगा, तो इसको लास्ट के तरफ रखा गया है so that you don't forget. आपको ये भी हमें ध्यान रखना होगा ना। सो जो कॉन्सेप्चुअल है जिन्हें आपको प्रैक्टिस करना है वो पहले होगा, जो आपको मोस्टली याद करना है और जो जल्दी भूल जाओगे, है ना, क्योंकि मैनेजमेंट में अगर आपने कभी नहीं पढ़ा तो आपको चीज़ें आप याद करोगे, बहुत सारा चीज़ तो आपको सिमिलर लगने लगेगा, राइट। तो वो सारा कन्फ्यूजन अवॉइड करने के लिए हमने लास्ट पे रखा था कि आप ये, ये सारे लाइव क्लास करके वो चीज़ें ताज़ा रहे दिमाग में, राइट। तो इस तरीके से हमने प्लान किया हुआ है। सो थर्टी फाइव क्लासेस में ये सारे ख़त्म होंगे। लेकिन यहीं पे मैं एक चीज़ बता दूँ, अगर एग्ज़ाम डिले होगा तो ये सारे क्लास और ऐड होंगे आपके लिए, राइट। तो अभी इस बारे में और बात नहीं करते हैं, सीधा बढ़ते हैं एग्जाम पैटर्न फेज़ टू के बारे में। तो देखो फेज़ टू में जो डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश है वो आपको हर फ्राइडे सेवन पी एम क्लास होता है। उस क्लास पे आपको डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश के बारे में सिखाया जाएगा, right. Every, every Friday seven P M in the evening. ये क्लास कौन लेंगे? डॉक्टर संजीव शर्मा, जो खुद पी एच डी है आई I T Kanpur से इंग्लिश में, तो वो सर आपकी इन क्लासेस को लेंगे। एंड आई होप आप उनके बारे में जानते हो, जानते हो, वो एन एच बी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और आर बी आई के चीफ जनरल मैनेजर रह चुके हैं, राइट। सो और जो पेपर टू है, राइट, तो देखो ये पेपर टू का क्लासेस अभी नहीं होगा, ये पेपर टू का क्लासेस होगा जब फेज वन का डेट रिलीज होगा तब होगा। अब ये फेज वन के यहाँ पे भी मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, अगर फेज वन और फेज टू के बीच में समय कम रहा तो हम बीच में से शुरू करेंगे, और अगर फेज वन और फेज टू के बीच में एक, एक अच्छा समय हमें मिला तो ये हम फेज वन के बाद में करेंगे, ताकि आपका पूरा फोकस अभी फेज वन पे लगे। सो इट विल डिपेंड, ठीक है।
हम दोनों मतलब आप और हम मिलकर ये स्ट्रेटेजी बनाएंगे कि इसे हमें किस तरीके से एड्रेस करना है। So once the dates are out, you know we will do this. उसके पहले आप पूरा फोकस अपना फेज वन पे लगाओ and do not worry about phase two, ठीक है। ये दिखने में बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बट मैं सच बताऊं ये उतने कॉम्प्लिकेटेड नहीं है जितनी ये दिखते हैं, ठीक। ये बड़ा ईजी है, मैंने कई सारे वीडियो में मैंने बताया है। सो, ये रहा आपका कंपाइल्ड syllabus, पूरा syllabus इसमें कवर हो रहा है। तो देखो एक चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो ईएसआई का पार्ट है आपका पेपर टू में है ना, जैसे देखो फाइनेंशियल स्कीम्स, इनिशिएटिव, ये आपका जनरल अवेयरनेस में कवर होगा। So do not get confused कि ये सारे टॉपिक्स तो मैंने ऐड ही नहीं किया है ना, ये टॉपिक्स तो मैंने ऐड ही नहीं किया, तो ये टॉपिक क्या कवर नहीं होंगे, ये कवर होंगे। ये कहाँ पे होंगे कवर, जनरल अवेयरनेस में होंगे, right. I hope things are getting more clear. ये है सक्सेस स्टोरी जो मैं बोल रहा था, डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप इन्हें देख सकते हो। मिलते हैं आपको इंट्रो क्लास में। इंट्रो क्लास होगा सिक्स अप्रैल को चार बजे, प्रतीक सर और मैं लेने वाले हैं। Thank you and all the best, and always remember, है ना, we help you prepare fifty percent faster for your job preparation. देखो नीचे भी लिखा हुआ है, right. Do download the app, but आप देख सकते हो व्हाट हमारे student has to say about you know IFSCA course from last time, and always remember we help you prepare fifty percent faster.